Sri Lanka cricket में मची हलचल के बाद उसे एक और बहुत बड़ा झटका लग गया है। अंतर्राष्ट्रीय cricket काउंसिल यानी ICC ने श्रीलंकाई टीम को तत्काल प्रभाव से उसकी सदस्यता से निलंबित कर दिया है। यानी अब श्रीलंका ICC का सदस्य नहीं है। ICC बोर्ड की जो बैठक हुई उसके बाद से cricket Sri lanka को लेकर ICC ने ये बहुत ही सख्त फैसला किया है। ये फैसला उसने क्यों किया है और इसका दूरगामी परिणाम श्रीलंका के cricket टीम पर क्या पड़ेगा, इस वीडियो में हम आपको सब कुछ बताएंगे, तो वीडियो में अंत तक बने रहिएगा। दोस्तों, आपको मालूम ही है कि श्रीलंका इस बार World Cup में सबसे खराब प्रदर्शन की है और यही वजह है कि श्रीलंका के पूरे बोर्ड को ही वहां की सरकार ने बर्खास्त कर दिया है बतौर सदस्य श्रीलंका पर। और उसके बाद से अब जो दूसरी संकट सामने आ रही है वो है ICC की तरफ से। ICC ने उसको अपने सदस्यता से भी बर्खास्त कर दिया है, यानी बतौर सदस्य श्रीलंका पर नियमों के उल्लंघन के गंभीर आरोप लगाए गए हैं। इसमें बोर्ड के मामलों को स्वायत्तापूर्ण तरीकों से चलाना और यह सुनिश्चित करना कि बोर्ड की कार्यप्रणाली सरकार की दखलंदाजी न हो, यह सुनिश्चित करना था, लेकिन यह ऐसा नहीं हो पाया। श्रीलंका की संसद ने गुरुवार को देश की cricket संचालन संस्था को बर्खास्त करने के लिए सर्वसम्मति से एक प्रस्ताव पारित किया था। इसे सत्ता पक्ष और विपक्षी दलों का पूरा समर्थन मिला और इसके साथ ही cricket श्रीलंका को जो इसका बोर्ड है उसको सरकार ने बर्खास्त कर दिया। मुख्य विपक्षी पार्टी के नेता साजित प्रेमदासा ने संसद में भ्रष्ट श्रीलंका cricket प्रबंधन को हटाने के शीर्षक का प्रस्ताव दिया था, जिसका सरकार के सीनियर मंत्री नीमल सिरिपाला डिसिल्वा ने पूरा समर्थन किया था। वहीं अपील अदालत ने मंगलवार को शम्मी सिल्वा की अध्यक्षता वाले श्रीलंका cricket प्रबंधन को बहाल किया था, लेकिन इसके बावजूद श्रीलंका सरकार ने cricket बोर्ड को बर्खास्त कर दिया है और इसी चीज को लेकर ICC भड़की हुई है। ICC ने साफ कहा है कि सरकार का ये जो फैसला है वो ICC को पसंद नहीं आया है, क्योंकि ICC cricket की पैतृक संस्था है और वो नहीं चाहती है कि उसके संस्था के नियमों के बीच में कोई सरकार आए। और यही वजह है कि ICC बोर्ड द्वारा निलंबन की शर्तों पर आने वाले समय पर अब इसका फैसला ICC करेगी। इसी बीच मुख्य चयनकर्ता प्रमोदया विक्रमसिंघे ने आरोप लगाया है कि विश्व कप में श्रीलंका के खराब प्रदर्शन के पीछे कोई न कोई बाहरी साजिश है। श्रीलंकाई cricket टीम शुक्रवार की सुबह भारत से लौट आए, उसके बाद से उन्होंने कहा है कि मैं इस बारे में पूरा बातचीत के बाद से खुलासा करूंगा कि आखिर ये चीजें कहां से कैसे हुई हैं। आपको बता दें कि बेंगलुरु में आखिरी ग्रुप मैच में न्यूजीलैंड ने श्रीलंका को पांच विकेट से हराया था। खराब प्रदर्शन के कारणों के बारे में पूछे जाने पर विक्रमसिंघे ने सिर्फ ये कहा कि मुझे दो दिन का समय दीजिए, फिर सब कुछ मैं आपको बता दूंगा। ये बाहरी साजिश का परिणाम है। उन्होंने ये जरूर कहा कि मैं बहुत दुखी हूं और मैं इसकी जिम्मेदारी खुद लेता हूं। तो देश दुनिया की बाकी खबरों के लिए देखते रहिए Liveupnews24। मिलते हैं अगले वीडियो में। नमस्कार।